हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल Bihari फनी family में। यदि आप बिहार के नियोजित शिक्षक हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे नियोजित शिक्षकों की और उनके द्वारा विशिष्ट नियमावली पर किए जा रहे ईमेल की और उससे पड़ने वाले असर, क्या असर पड़ रहा है सरकार पर, हम उसके बारे में बात करेंगे। तो बिना देर किए हुए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं ईमेल की कुल संख्या की। तो 12 बजे तक जो जानकारी मिली है, सचिवालय स्तर से जो जानकारी मिली है, 12 बजे तक 3,10,000 के आसपास ईमेल पहुंच चुका है विभाग को। हालांकि यह भी संख्या कम है क्योंकि बिहार में 4.5 लाख से भी ज्यादा शिक्षक हैं। तो यदि पर शिक्षक भी यदि एक एक ईमेल करते हैं तो भी 4.5 लाख ईमेल जाना चाहिए था। हालांकि इस ईमेल का असर विभाग पर पड़ना शुरू हो चुका है। विभाग कुछ बिंदुओं पर अपना रुख नर्म कर रही है, कुछ बिंदुओं पर चर्चा हो रही है कि इसमें संशोधन किया जा सकता है। जैसे बात करें सबसे पहला तो वह है पे इंडेक्स की। पे इंडेक्स में जो गड़बड़ी है उस पर भी उस पर चर्चा चल रहा है और काफी हद तक सहमति बन चुका है। सहमति बन रही है कि जिस इंडेक्स में अभी शिक्षक हैं उसके समानांतर इंडेक्स दिया जाए और यह संभव भी है, दिया जा सकता है। इस पर काफी हद तक सहमति बन गई है। अब दूसरे नंबर पर बात करते हैं स्थानांतरण की। हालांकि स्थानांतरण की प्रक्रिया जिला शिक्षा पदाधिकारी पर छोड़ दिया गया है। जैसा कि आप नियमावली में देखे थे, 2 पेज का जो नियमावली आया था उसमें आप देखे थे, लेकिन इसमें संशोधन हो सकता है। इसमें बात चल रही है स्वेच्छा से आप कौन से 3 विद्यालय में जाना चाहते हैं वह आपसे पूछा जा सकता है, उसके आधार पर ही आपका ट्रांसफर किया जाएगा, यानी ऐच्छिक ट्रांसफर की बात चल रही है। अब बात करते हैं नंबर 3 की, तो वो है कार्रवाई। कार्रवाई जैसा कि आप देखे थे कि जो 2 पन्ने का जो नियमावली आई थी उसमें कार्रवाई पर बहुत ज्यादा जोर दिया गया था और कार्रवाई जो है जिला शिक्षा पदाधिकारी के अधीन दिया गया था। हालांकि इस पर इसमें संशोधन हो सकता। अब बात करते हैं चौथे नंबर की, तो चौथे नंबर में है नाम में परिवर्तन। जो विशिष्ट शिक्षक नाम दिया गया है उसमें परिवर्तन। हालांकि आप लोग इस संदर्भ में संदीप सौरभ जी का वीडियो देखे होंगे, उन्होंने भी इस पर ऐतराज जताया था और उन्होंने कहा था मैं सरकार से मांग करूंगा।
तो नाम में परिवर्तन के बाद पर यदि सहमति बन जाती है तो विद्यालय अध्यापक के नाम से ही जाने जाएंगे, विशिष्ट शिक्षक के नाम से नहीं जाने जाएंगे। हालांकि इस पर अभी तक पूर्ण सहमति नहीं बनी हुई है, चर्चा तो हुई है लेकिन पूर्ण सहमति नहीं बनी है। इसके बाद बात करते हैं संपूर्ण Rajkarmi ka darja. तो अभी जो दो पन्नों का नियमावली आया है उसमें कहीं पर भी Rajkarmi ka darja का चर्चा नहीं किया गया है। हालांकि मेरा मानना है कि इसमें चर्चा करने की जरूरत नहीं है क्योंकि अनुच्छेद का जिक्र कर दिया गया है, लेकिन चर्चा इस बात की है कि नियमावली में सेवा शर्त 2005 का जिक्र किया जाए, तो इस पर लगभग सहमति बन गई है। अब मामला आता है परीक्षा की। परीक्षा के बारे में जहां तक कहा गया है नियमावली में कि स्वक्षमता परीक्षा ली जाएगी और 3 बार मौका दिया जाएगा। 3 बार में यदि आप नहीं सफल होते हैं तो जॉब से हटा दिया जाएगा। तो इस पर काफी विवाद चल रहा है, मुख्य मुद्दा यही है, इस पर काफी विवाद चल रहा है। तो इसमें संदीप सौरभ जी का भी बयान था कि मैं सरकार से रिक्वेस्ट करूंगा कि परीक्षा न ली जाए। हालांकि इस मामले पर सहमति बनती हुई नहीं दिख रही है। परीक्षा, संदीप सौरभ ने यह चर्चा तो किया है कि मैं सरकार से विनती करूंगा कि परीक्षा न ली जाए, लेकिन इस पर सहमति बनती हुई नहीं दिख रही है। लेकिन विभाग इस बात पर तैयार है कि इस परीक्षा का नाम बदला जा सकता है। जैसे स्वदक्षता परीक्षा की बात जो कही गई है उसको स्वदक्षता परीक्षा न कह करके विभागीय परीक्षा कही जाए, इस पर बहुत हद तक सहमति बन गया है। तो देखिए आगे क्या होता है। फिलहाल तो आज कुछ घंटे का समय बचा हुआ है, आप लोग ज्यादा से ज्यादा ईमेल कीजिए। इस वीडियो में इतना ही। अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें एवं दोस्तों को शेयर करें।